नमस्कार दोस्तों मैं दीपक्यादो आप सभी का मेरे चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं और आज हम बात कर रहे हैं फोर्ड के EcoSport में S Sports Variant की 2021 model इसके फ्रंट पार्ट पर अगर मैं बात करूं आपसे तो Smoked Grille है इसका बाकी वाइट है इसमें दिये हुएं DRL है Fog Lamp, Front Turn Indicators, Dual Tone Exterior, Interior DRL as a standard part EcoSport के हर वेरिंट में है और अभी इसका प्रोजेक्टर लैंब भी मैं आपका अन करके दिखाऊंगा यह दिखें वाइट HID Lamps इसमें दिये हुए है फोकस बहुत ब्राइट है इसका इसमें स्ट्रेट फोरवर्ड है काफी अच्छा फोकस है अभी हम इसके High Beam भी देखेंगे के नीचे Fog Lamp अन है Fog Lamp यह इसके High Beam देखें कुछ इस तरीके से इसके Visibility है अभी हम इसको पूरा देखते है हजार के साथ में तो आप देखेंगे ORVM पे भी इसमें टर्न इंडिकेटर दिये हैं इंजिन के अगर हम बात करेंगे इसमें तो 1.5 इंजन पंद्रासो सीसी इंजन दिया हुए है इसमें जो की फोर्ड के स्टैंडर्ड वार्रेंटी तीन साल और एक लाग किलोमीटर के साथ आता है थिर इसलेंडर इंजन फोर्ड नहीं आप दिया 122 PS के साथ में है 1500 के इंजन है अच्छा इंजन है स्मूत है और सबसे पावरफुल इंजन है इस सेगमेंट मेरें मुट्ली कारों में आपको 1260 मिलता है यहां पर फोर्ड आपको 1500 के से डेलिवर कर रहा है यह वेंट्शिल शेंपू के लिए बोटल दी है यहां पर आपको इसको फैल कर सकते हैं और रियर इस्पेस अच्छा दिया हुआ है एंजन माउंटिंग भी मैं आपको दिखाने के कोशिश करता हूं अकर दिखे तो यह देखे कोच इस तरीक से हां उतना एक्जेक्ट व्यू इस पेस काफी अच्छा मुला खुला खुला एंजन है ब्रेधिंग के साब से अच्छा रहेगा इसके साइड लुक्स के अगर मैं बात करूं तो यह स्मोक्ड अलॉय डामेंड कट भी बोलते हैं कुछ लोग इसको मशीन कट भी बोलते हैं बट हां नो डूट बहुत संरूफ है ब्लैक यह देखे आप इस मोग कलर में अलेकि उतना वह नहीं व्यू नजर आ रहा है बट यह ब्लैक है चाबी कुछ इस तरीके से इसके दोनों जाबी आएगी लॉक अनलॉक का ओप्शन इसमें आता है और कैपेसिटिव टच के साथ में है वेहिकल कैपेसिटिव टच जैसे कि मतलब आपको वेहिकल की चाबी बस जेब में रखे या कहीं पे भी यह देखे कुछ इस तरीके से अनलॉक भी होता है यह सैटिंग आप आफ करना चाहिए कर सकते हैं पार विंडू के स्विच कुछ इस तरीकी से डिजाइन है यहां पे चारो ड्राइवर साइड पे आपरेटे और सेपरेट तीनों डूट्स पे अपने अलग विंडूस दी विया है मिरर फोल्ड अन फोल्ड का है यही पे option दिया हुआ है मिरर अजस्मेंट है फोल्ड लेबल है यह रेवर साइड वन टच अपन डाउन विद अन्टी पिंच यह देखे यह मैंने एक बाहर दबाया और यह अप गई तो आप अपन डाउन एंटी पिंच ड्राइवर साइड इसमें दिया हुआ है आपको लॉक अनलॉक फ्रंट दोनों डूर्स पर आपको मिलेगा मिरर कुछ तरीके से फोल्ड लोंगे यह देखें अंदर से आप यह ट्राफिक में बहुत यूश्फूल चीज है देखें यह अनलॉक का एड्जस्मेंट की बात करें तो राइट साइड का मिरर कुछ इस तरीके से यहां पर यह देखें अंदर से पूरा एड्जस्ट हो जाएगा उपर नीचे जैसा भी आप जो पहले जॉयस्टिक से करते थे वह सारा मोटराइज है लाफ साइड के लिए लाफ साइड का है यह देखें तोड़ा दूर है बढ़ आप देख सकते हैं कि वह मूव हो रहा है उपर नीचे साइड में ऐसा अजस्मेंट है अभी मिस्टर अनिरुद यह हमारी हल्प करेंगे इसके सीट को समलने के लिए ड्रैवर सीट इसमें हाइट अजस्मेंट दिया हुआ है कुछ इस तहीगे से लोवर एंड अपर स्टेरिंग को दिखाएंगे टिल्ट और यह टेलिसकॉपिक यह तेल्ट और यह टेलिसकॉप अभी कोई डिवाइस से कनेक्ट नहीं है इसके MFD में अगर हम देख रहे हैं तो क्योंकि स्पीड अभी वेकल घड़ा हुआ है तो इसलिए बता रख है कि जीरो स्पीड पे था बागी इसका फ्यूल एकोनोमी और यह सारी चीज़ें आपर यह ट्रिप मीटर इसमें दो आ अगर अगर स्पीड इसके में देखें हमने लैंगवेज अभी इंगलिशी कर रखें एक किलोमिटर लीटर मेजरमेंट उनिट टैंपरिचर उनिट टायर प्रैशर पीज़ें में जो हमने देखा मैं इसको पीज़ेंच कर सकते हैं बट अपने पीज़ेंच चलता है यहां driver assistance में हम देखते हैं hill start assist और rear park pilot यह on off हम कर सकते हैं बट ही हमेशा on ही रहने चाहिए है vehicle setting में हम check करते हैं क्या-क्या दिया है auto engine off, chimes, lighting, locks, mirror setting, wiper setting इस सारी settings आपको यहां पे available है ford mikey mikey info इसमें दोना admin की है mikey एक अच्छा feature है जहां पे आप अपने vehicle की speed 100 near and 100 above set करके दूसरे को hand over कर सकते हैं और vehicle उसके उपर नई drive होगा अभी हम बात करते हैं इसके steering part पर air back के साथ में steering है यह जो right side वाला देख रहे हैं to sync with emergency assistance, voice command का base में दिया हुआ है cruise control इसमें है left side में आपको MFD के adjustment करने का उपर वाला पोरा cruise control के हैं, cruise control with speed limiter काफे अच्छा है, leather wrapped steering इसमें दिया हुआ है लोकी बहुत सुंदर लगता है with stitching red stage dual tone है तो इसमें match engine start stop इसमें option है आता है basically music system जैसे मने बताया है android auto, apple carplay दो नुक साथ में music system बहुत सुंदर है इसमें touch response मेंने चेक किया काफी अच्छा response इसमें touch का दिया हुआ है am, fm, bluetooth, phone connectivity, mobile apps, कुछ limited ही है setting में देखते हैं तो sound setting भी तो ठीक है आप अपने हिसाप से adjust कर सकते हैं clock setting है, bluetooth का है, phone का है अभी इसमें एक अच्छा mode है valley mode इसमें आप कभी वर्क्शॉप भी अपना वहिकल देते हैं तो आप अपने इसको music system को lock करके इसमें pin लगा के hand over कर दीजे आपके major system के साथ कुछ छेटा नहीं करेंगे लॉक हो जाएगा voice control इसमें voice control आपको दिया हुआ है आप किसी को भी इसके तुरू call कर सकते हैं और बहुत साही चीजे display display की अगर मैं आप से बात करूं तो इसमें आप background का option है आप background का option है मैं वापस इसका standard कर देता हूँ display off यह अच्छा feature है night में बहुत visible है अच्छा है visibility कम करने के लिए double tap से वापस अपनी original position में आ जाता है emit light बहुत लोग उने मैंसे पूछा भी कि titanium emit light है क्या but ford नहीं सिर्फ S variant में दिया है जिसमें इस तरीके से आपके multi color lighting यह साथ color के option है इसमें अभी यह कैसे यह देखे कुछ इस तरीके से काम कर दिये वीडियो में इतना clear view नहीं आ रहा बट हाँ आप देख सकते है colors change हो रहा है जैसा मैं उदर screen से कर रहा था वह सारा अब यहां पे आपको दिख रहा होगा कैसे क्या हो रही है यह purple, blue, green, red, orange, blue यह सारे option यहां पे है manually यहां से आप इसको बंद कर सकते हैं stereo के tune करना है तो यहां से tune कर सकते हैं AC vents आपको दिये हैं उपर नीचे और side में ही है आप इसको AC vents को कर सकते हैं बीच में यह hazard का switch है AC climate control दिया है और AC आपको पता ही है Ford के no doubt बहुत अच्छे ACs आते हैं यहां पे आप minimum 15 degree temperature पे भी dual USB दिया हुआ है traction control आपको दिया हुआ hill launch assist emergency brake assist इस सारे features आपको S model में हैं और अब यह titanium में भी आपको दे दिये गए हैं 12 watt power outlet as usual 5 plus 1 gear shifting यह speakers Ford ने आपको चार door में speaker दिया है एक dashboard पे दिया है और दो tweeters आपको S variant में available करा हैं यह door का speaker electrochromic glasses में दिया है कफी advanced mirror है auto adjust करता है यह रात के वो light ओ को light tim कर देता है पीछे वाले की यह lights cabin lights basically यह जो switch दिया हुआ है यह आपको sunglass रखने के लिए यह जो switch में दिया हुआ था यह sunroof का है यह वाला switch जिसके में बात करा था sunroof के लिए दिया हुआ है जैसे मैं इसको press करूंगा अभी आपको दिखाऊंगा कैसे यह sunroof open होते गा यह कुछ इस तरीक से और यह sunroof open हो गया बहार का थोड़ा सा M.I.Road का नजारा देख लेते हैं और यह showroom यह showroom का view ओपर रोफ का तो काफी अच्छा view है sunroof के लिए और यह इस तरीक से यह sunroof बंद हो चुके और curtain भी हम इसमें भी लगा देते हैं यह यहां पे front passenger के लिए light mirror दोनों दिया हुआ तयार हुआ रहा से अंदेरे में बट driver बिचारा वहीं जाके तयार हो यह mobile जिसमें लैंप आता उसे काम ले curtain airbags इसमें available है side airbags इसमें available है overall इस variant में आपको 6 airbag मिलेंगे और यह अब हुआ है otherwise titanium plus में भी आपको 6 airbag थे जो manual transmission इसमें आ रहा था बट अभी इस model में जिसमें डीजल पेट्रोल manual transmission दोनों है तो यहां पे आपको 6 airbag मिलेंगे पीछे reading lamp लगा हुआ है dual tone interior को इसका कुछ इस तरीके से design किया हुआ है यह देखे fabric plus leather इस दोनों कुछ मैं थोड़ा करीब से दिखा देता हूं आपको dual tone interior इसका और यह storage part यह front armrest अंदर storage है यह पीछे door की तरफ हमने देखा तो पीछे door पे भी speakers लगे हुए है पीछे power window switch है इधर can holder भी है interior में कुछ इस तरीके से यह दिया हुआ है head stand adjustable है अब उपर नीचे अपनी साब से adjust कर सकते हैं इनको seat 60-40 split है जो कि S model इस तरीके से अभी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा यह मैंने 40% करा है उस seat को भी मैं करके दिखाऊंगा यह S variant available है अभी आपको अगर storage part use लेना है तो इस तरीकी से ले सकते हैं अभी हम यह वाला भी fold कर देते हैं यह सिर्फ back fold होता है tip and tumble option इसमें नहीं है और यह कुछ उस तरीके से आपको storage का में लेना है tray removable है वह भी मैं आपको करके थोड़ी दे में दिखाऊंगा एक अच्छा part है उसमें वह है boot management का यह tray इसको ऐसे लें और अपने comfort के हिसाब से इसको यह पे adjust करें और almost बराबर से जगे हो जाती है सोने के हिसाब से भी बहुत बड़ी है और यह tray hard है नीचे वाली तो इसमें भी नीचे भी कुछ जरू साम रख सकते हैं इस तरीके से पूरा boot storage मैंने पीछे के ट्रे हटा दिये parcel tray boot lamp इसमें available है अभी सीटो में देख लेते हैं आपको armrest with का folder इसमें दिया हुआ सिंपल अगर बूट की बात करें निकाल सकते हैं पीछे defogger rear wiper दिया हुआ है defogger rear wiper defogger defogger जैसा आपको उपता है बरसांत और dhund case में बहुत काम का है rear wiper बरसांत में काम का है पांचवा alloy wheel with anti-theft nut ford ने दिया है easily कोई चोरी नहीं करेंगा अला एक चोर के लिए कोई चाबी नहीं है ताला नहीं है पीछे camera नमबर प्रेट के ठीक उपर camera चारो parking sensor यह right side के parking sensor और यह left side के parking sensor smoke gray color हमने देखा smoke gray color है S model हमने देखा roof को इस तरीके से black color है तो thank you so much आप सभी ने मेरा वीडियो देखा आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का दिन शाम आने वाला समय सब अच्छा गुजरे और आशागरतों आप चैनल को लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे धन्यवाद करेंगे आप करेंगे और आप अज़ आप झाल झाल